अस्सलाम वालेकुम। हमारे मुल्क में बैंकर्स को इंसान नहीं समझा जाता है। आज हम बात करेंगे बैंकर्स की ज़िंदगी कैसी है। जैसा कि सर्कुलर आ चुका है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से छः Working days के हवाले से Ramzan मुबारक में भी बैंकर्स की ज़िंदगी शुरू होती है सुबह चार बजे के बाद। सहरी कर लेने के बाद नमाज और रोज़ा रख कर तकरीबन छः बज ही जाते हैं। बिस्तर पर जाते जाते ये फ़िक्र खा जाती है, सोना चाहें भी तो सो न सकें, क्योंकि आधे घंटे की नींद ज़्यादा हो गई तो बैंक पहुँचना मुश्किल हो जाएगा। और चाबियाँ ब्रांच की जो पास हैं, बैंक पहुँचने के बाद मामूल के काम तो शुरू हो गए, मगर कस्टमर की आमदोरफ्त ग्यारह बजे के बाद होती है, क्योंकि मार्केट लेट खुलती है, जिसकी सज़ा भी यकीनन बैंकर को ही मिलती है। बाज़ कस्टमर्स कोशिश करते हैं बैंक बंद होने से पाँच मिनट पहले जाएं या बंद होने के बाद वास्ता देकर बैंक के अंदर दाखिल हों, और यही वजूहात हैं जो बैंकर्स इतनी बड़ी तादाद में हैश टैग बाइकॉट, हैश टैग नामंजूर, हैश टैग सिक्स डे वर्किंग पर काम ना करने के लिए आमादा हैं। अकाउंट होल्डर्स की कोशिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा कैश एंड मोमेंट तक बैंक में डिपॉजिट करा दिया जाए, और अभी जो कस्टमर्स आखिर वक्त में दाखिल हुए इनकी ट्रांजैक्शन ख़त्म होते होते भी ढाई या तीन बज जाते हैं। और ब्रेक का जिक्र किया गया था एसबीपी के सर्कुलर में, मगर क्या ही लंबी कतारें सामने मौजूद हों और स्टाफ नमाज के लिए जा सकेगा, कस्टमर की तरफ से क्या रद्द अमल सामने आएगा आप बेहतर जानते हैं। फिर भी स्टाफ तीन बजे अगर फ्री होता है तो ब्रांच मैनेजर के जानने वाले या बड़े अकाउंट होल्डर प्रेशर देकर या हेड ऑफिस में कंप्लेन कर देंगे, ऐसी धमकी देकर काम कराते हैं। इन्हीं दिनों में कैश शॉर्टेज या जाली नोट भी आ जाते हैं, वो भी बेचारे कैशियर को अपनी जेब से भरने पड़ते हैं। कंप्लीट ट्रांजैक्शन कराते कराते बैंकर्स की नमाज तो या तो कुछ की छूट जाती है या कुछ पढ़ लेते हैं, क्योंकि बैंक में काम करने वाले मुसलमान और इंसान तो हैं ही नहीं, ऑल्टरनेट स्टाफ तो कम ब्रांच में ही पाया जाता है। बिलाखिर बैंक का चार बजे घर के लिए निकलता है, रास्ते में ट्रैफिक और बचते बचाते असर हो ही जाती है। और अब रोज़ा खोल कर थोड़ा आराम की कोशिश, फिर तरावी दस बजे के बाद जब घर वाले ईद की शॉपिंग या बाहर ले जाने का कहेंगे तो कैसा फील होगा। बैंकर की ना कोई सोशल लाइफ है और ना ही गैदरिंग। ब्रांच मैनेजर को डिपॉजिट की फिक्र पूरा ना होने पर एरिया मैनेजर की डांट डपट, ब्रांच मैनेजर का स्टाफ पर गुस्सा निकालना, तमाम स्टाफ कहीं ना कहीं अजियत का शिकार, कोई रिजाइन कर रहा है, कोई कैश शॉर्टेज से परेशान है, और फिर पाँच से छः घंटों की नींद के बाद वही सेम रूटीन। प्राइम मिनिस्टर साहब छः दिन काम कराने की ज़रूरत नहीं, गवर्नमेंट स्टाफ के लिए सिर्फ बायोमेट्रिक इंस्टॉल कराएं, थंब इंप्रेशन लगवाएं, अगर पाँच दिन बराबर टाइम से ऑफिस आएँ और चले जाएं, इसी में कामयाबी है। क्योंकि जो लोग पहले पाँच दिन नहीं आते वो छठे दिन भी नहीं आएंगे, ऐसे लोग भी हैं गवर्नमेंट में। और बेचारे बैंकर्स कम तनख्वाह के बाद भी वक्त से आते और लेट जाते हैं। हज़ारों बैंकर्स प्राइम मिनिस्टर के इस अमल से नाखुश और इवन नौकरी तक छोड़ने पर आमादा हैं। तो खुदारा होश के नाखून लें, बेहतर तरीक़ेकार को फॉलो करें और इस डिसीजन को रिवर्स करने की कोशिश करें। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम।